राधे राधे दोस्तों दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आपने टीवी पर Ramayan देखी होगी और Ramayan पढ़ी भी होगी और स्कूल में भी Ramayan के पाठ पढ़ाया गया होगा। Ramayan में सबरी का जिक्र जरूर आता है। कौन थी सबरी, भगवान राम ने क्यों जूठे बेर खाए थे, आज हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों, यदि मेरे YouTube channel पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको पुश कीजिए, वीडियो अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो like share कीजिएगा, यदि ना अच्छी लगे तो अनलाइक भी कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानकारी लेते हैं कि Ramayan में की Sabari Kaun thi. सबरी का जन्म एक गरीब आदिवासी परिवार में हुआ था। उसे अछूत माना जाता था। सबरी के माँ-बाप ने उसका विवाह ऐसे व्यक्ति से तय किया जो शराब के नशे में चूर रहता था। मांस मदिरा के अलावा उसे कुछ नजर नहीं आता था। सबरी ने जब रिश्ता तोड़ने की बात कही तो घर वालों ने मना कर दिया, मगर वह अपनी ज़िंदगी बर्बाद होते हुए नहीं देखना चाहती थी। सबरी शादी से ठीक पहले से घर भाग गई, घर से भाग गई और जंगल में पहुंची। वहां जंगल में कई ऋषि मुनि तपस्या कर रहे थे। सबरी उन ऋषियों के लिए जंगल से लकड़ियाँ, हवन की अन्य सामग्री और खाने के लिए फल तोड़कर लाती थी। सभी ऋषि भी उसके काम से खुश थे। अचानक एक दिन ऋषि मुनियों को पता चला कि सबरी एक अछूत आदिवासी है। उसके बाद सभी ऋषियों ने सबरी से किनारा कर लिया। सबरी जिस तालाब से जल लेने जाती थी, ऋषियों ने वहां से पानी लेना भी बंद कर दिया। आखिर में सिर्फ ऋषि मतंग ने ही उन्हें अपनाया और शिक्षा दी। उन्होंने सबरी को अपनी बेटी की तरह रखा। जब वह बूढ़े हो चले तो उन्होंने सबरी को पास बुलाया और कहा, एक दिन भगवान राम तेरी कुटिया में आएंगे, खुद तुम्हें इस संसार से मुक्त करेंगे। ये कहकर ऋषि मतंग चल बसे, उनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद सबरी अकेली अपनी कुटिया में रहने लगी। वह रोजाना बाग से फूल और बेर तोड़कर लाती, फूलों से कुटिया को सजाती और राम का इंतजार करती। वह बेर को चखकर देखती कि वे मीठे हैं या नहीं हैं। ये सिलसिला कई सालों तक चलता रहा। समय के साथ सबरी का शरीर भी जवाब दे रहा था।
वह बूढ़ी हो चुकी थी। एक दिन राम अपने छोटे भाई लक्ष्मण के साथ सीता की खोज में वन में भ्रमण कर रहे थे। राम को प्यास लगी तो उसी तालाब के पास पहुँचे। कुछ ऋषियों ने राम और लक्ष्मण को सरोवर की तरफ जाते देखा तो रोक दिया। ऋषियों ने कहा कि एक अछूत नारी इस तालाब से पानी लेती है, वहाँ का जल अछूत हो गया है। इसके बाद राम ने उन ऋषियों को डांटा। उन्होंने कहा कि नारी इंसान को जन्म देती है तो अछूत कैसे हो सकती है? इस ब्रह्मांड की कोई नारी अछूत नहीं हो सकती। राम ने उनसे उस नारी का पता पूछा। ऋषियों ने सबरी की कुटिया का पता बता दिया। जैसे ही राम कुटिया की तरफ पहुँचे, सबरी ने उन्हें पहचान लिया। वह तेजी में आई और राम के चरणों में गिर गई। इसके बाद सबरी ने राम और लक्ष्मण दोनों की प्यार से आओ भगत की। उन्हें अपने मुंह से चखे हुए बेर परोसे। राम ने तो खुशी खुशी बेर खा लिए, पर लक्ष्मण ने कहा, ये बेर सबरी के जूठे हैं, इसे कैसे खा सकते हैं? इस पर राम ने कहा, ये जूठे नहीं बल्कि मीठे बेर हैं, इससे माँ सबरी का प्यार है। इसके बाद सबरी ने भगवान राम से देह त्याग की इच्छा जताई। राम ने आशीर्वाद दिया और सबरी ने उनके सामने ही अपना शरीर त्याग दिया। ये थी सब कौन थी सबरी, भगवान राम ने क्यों खाए थे जूठे बेर, इसकी पूरी जानकारी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट में जय श्री राम लिखिएगा। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। जय श्री राम, राधे राधे।